नमस्कार, मैं Satyam Kirti, founder of Satyam Kirti Educare, business coach और राइटर, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। share market में इन्वेस्ट करना है, कैसे करें, क्या तरीका है, प्रोसीजर क्या है? एकदम सिंपल सा प्रोसीजर है। सबसे पहले आपको ओपन करना होता है डीमैट अकाउंट, या उसको हम ट्रेडिंग अकाउंट भी बोलते हैं, और उसके बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं किसी भी कंपनी के शेयर को परचेज और सेल करने के लिए। आपको बताता हूं शेयर क्या चीज है। शेयर एक यूनिट है। अगर शेयर का मैं हिंदी कहूं तो शेयर का मतलब होता है हिस्सा, अंश। यानी कि कोई भी इन्वेस्टर अगर किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करता है, उसके बदले में उस कंपनी का एक हिस्सा उस शेयर होल्डर को भी मिल जाता है। जिसने शेयर को होल्ड किया उसको शेयर होल्डर बोलते हैं। तो उस कंपनी का एक हिस्सा इस शेयर होल्डर को मिल जाता है। तो जो हिस्सा उसको मिला उसको बोलते हैं Equity Shares. दूसरा एक टर्म है, उसको बोलते हैं stock market. Stock market क्या हुआ? तो सबसे पहले मैं बताऊं स्टॉक क्या हुआ। स्टॉक का हिंदी होता है भंडार करना, यानी जब एक शेयर हो तो आप उसको शेयर बोलेंगे, लेकिन जब ऐसे अरबों शेयर हो, हजारों करोड़ों शेयर हो, लाखों शेयर हो, तो उनको शेयर नहीं बोलते हैं, उनको कलेक्टिव रूप से बोला जाता है स्टॉक। और मार्केट का मतलब हुआ एक ऐसा प्लेस जहां पर खरीद और बिक्री ये दोनों काम होते हैं, उसको बोलते हैं मार्केट। share market का मतलब हुआ जहां पर शेयरों की खरीद बिक्री होती है। stock market का मतलब हुआ जहां पर स्टॉक्स के खरीद और बिक्री होते हैं। शेयर में पैसा लगाना चाहते हैं आप भी, तो ये जान लीजिए कि शेयर होते कितने प्रकार के हैं। तो एज पर कंपनीज एक्ट 2013 शेयर दो प्रकार का होता है। पहला उसको बोलते हैं प्रेफरेंशियल शेयर और दूसरा उसको बोलते हैं Equity Shares. प्रेफरेंशियल शेयर का मतलब क्या हुआ? प्रेफरेंस नाम से ही स्पष्ट हो गया, ऐसा शेयर जिसके माध्यम से शेयर होल्डर को हम कुछ टाइप का प्रेफरेंस दे रहे हैं। किस टाइप का? दो टाइप का। नंबर वन, सबसे पहले हम उसको प्रेफरेंस देते हैं प्रॉफिट में, लाभांश में, और दूसरा नंबर प्रेफरेंस देते हैं जब कंपनी, ये हम नहीं देते हैं, कंपनीज एक्ट देती है, जब भी कोई कंपनी वाइंड अप होती है, यानी जब कंपनी बंद हो रही होती है, उस केस में कंपनी के जितने भी क्रेडिटर्स हैं, जितने भी कंपनी के स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने कंपनी में पैसे लगाए थे, जिनका कंपनी कर्जदार है, उसमें प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को सबसे पहला कर्ज का भरपाई कंपनी की तरफ से किया जाता है और ये लीगल है एज पर कंपनीज एक्ट 2013 ये मेंशन। नेक्स्ट होता है इसमें Equity Shares. Equity Shares होता है दो टाइप का। सबसे पहला हो गया equity share with voting right. ये आप जान लीजिए कि किसी भी कंपनी में अगर आपने शेयर खरीदा, Equity Shares खरीदा, तो कंपनीज एक्ट 2013 ने नियम बनाया हुआ है, उस कंपनी में आपका वोटिंग राइट हो गया। वोटिंग राइट का मतलब हो गया कि अगर किसी कंपनी ने किसी भी प्रकार का डिसीजन लिया, कुछ भी नया, तो उसमें आप भी हिस्सेदार हैं। उसके डिसीजन मेकिंग में आपको हिस्सेदारी करने का मौका मिलेगा, क्योंकि आप भी उस कंपनी के वोटिंग राइट्स का अधिकार रखते हैं। दूसरा हो गया डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स। जैसे नियम ये कहता है कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से कि अगर आपने एक शेयर खरीदा तो आपको वोटिंग राइट भी एक ही मिलेगा, लेकिन कंपनी चाहे तो अपने शेयर को देते टाइम में यह कह दे कि हमारे एक शेयर के बदले में हम आपको दो वोटिंग राइट असाइन करते हैं, यानी जब आप एक वोट करेंगे तो दो वोट की गिनती की जाएगी। उसी को हम लोग बोलते हैं equity share with differential voting right. 2009 में टाटा कंपनी ने इस टाइप के शेयर को मार्केट में लॉन्च किया था। आप में से बहुत सारे लोग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ओपन करना चाहते हैं या कर चुके होंगे, या अभी आप ऑलरेडी उसमें डायरेक्टर या मेंबर होंगे। तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके कंपनी में 2 या 3 मेंबर हैं या डायरेक्टर हैं, उस केस में प्रॉफिट शेयरिंग कैसे होगा। Let's एक एग्जांपल देते हैं कि आपके कंपनी में 4 मेंबर हैं और कंपनी ने 1 लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया और चारों मेंबर के शेयर अलग अलग थे। Let's say किसी के 10%, किसी के 20, किसी के 5%। तो जिसने शेयर होल्ड किया था 5%, उसको 1 लाख का 5% ही अंश मिलेगा। इसी को बोलते हैं लाभ का अंश यानी लाभांश, और अंग्रेजी में इसको बोलते हैं डिविडेंड। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Mutual fund के बारे में और ट्रेडिंग से रिलेटेड कुछ और खास बातों के बारे में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट के थ्रू बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.